हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और खूब मन लगा पढ़ाई कर रहे होंगे। तो भाई देखिए, आप किसी भी जॉब में हो या आपकी दिनचर्या कैसे भी, आपकी लाइफ स्टाइल कुछ भी है, लेकिन अगर आप सफल होना चाहते हैं तो यही 24 घंटे हैं, आपको मैनेज करना पड़ेगा कि कब पढ़ें आप, रात में पढ़ें या दिन में पढ़ें। कोई भी एक नियम सब पे लागू नहीं होता, ये सही बात है। मेरे पास एक कमेंट आया था कि भाई सबकी लाइफ स्टाइल अलग होती है, सबके पास समय अलग होता है, तो ये कैसे? तो ये तो मैं हमेशा से कहती हूँ कि जो मैंने किया है या बाकी लोग जो करते हैं वो नियम सब पे लागू नहीं होता है, वो बस आपको एक तरीका बताया जा रहा है, आप अपने हिसाब से मैनेज करिए। लेकिन सच्चाई तो ये है कि बस ये जो चौबीस घंटे है ना, इसे में आपको मैनेज करना पड़ेगा अगर सफल होना है तो। नहीं तो आपके पास बातें और बहाने बहुत रहेंगे कि मेरे पास समय ही नहीं है, मैं क्या करूं, मैं थक जाती हूँ, दुनिया भर की बातें। अगर नहीं करना है तो, लेकिन अगर करना है तो आपको 24 घंटे में ही मैनेज करना पड़ेगा। देखिए, अगर आप दिन में जॉब करते हैं तो रात में समय देना पड़ेगा, जाहिर सी बात है। आप खुद सोच के देखिए, अगर आपकी रात में ड्यूटी है कहीं भी तो आपको दिन में समय देना पड़ेगा। अगर आप घर के कामकाज करते हैं, दिन भर आप काम में उलझे रहते हैं, तो आपको अगर वाकई में सफल होना है तो उसी में से आपको समय निकालना पड़ेगा। आपको प्रायोरिटीज पे चीजों को रखना पड़ेगा कि क्या जरूरी है मेरे लिए, अभी ये घर के काम भी 24 घंटे करते रहें या फिर अपनी पढ़ाई को हम देखें, क्योंकि ये काम मैनेज किया जा सकता है। अगर आप समझदारी से रहेंगे तो इन काम को भी आप घर के काम भी निपटा लेंगे और अपनी पढ़ाई भी कर लेंगे। बशर्ते बात यह है ना कि जब आपको टाइम मिलता है बाकी काम को निपटाने के बाद, तो आपके शरीर में जाहिर सी बात है थकावट महसूस होगी। अब उस समय आपको सोना नहीं है, उस समय आपको आराम नहीं करना है, बस यही है कि थोड़ा सा आप पांच दस मिनट रेस्ट कर लिया, ठीक है, कमर सीधी हो गई आपकी। अब आपको चिंता लगी होनी चाहिए। अगर आपको चिंता होगी ना तो आपको नींद आएगी ही नहीं, आपको ये लगेगा कि मुझे ये तैयार करना है। आपकी जिंदगी की बात है, आपकी जिंदगी बनेगी, आपकी सफलता की बात है, तो फिर आपको नींद कहाँ से आएगी? तो यही चीज है कि आपको इसी चौबीस घंटे में से मैनेज करना है। अब आप सोच लीजिए कि आपको क्या करना है। एक नियम तो सही बात है किसी पर लागू नहीं होता है। जैसे मेरा था भाई, मैं दिन में जॉब करती थी, मैं जॉब के साथ अपनी तैयारी मैंने की थी। अब जॉब के साथ हाँ बिल्कुल थकान होती है, ऐसा भी नहीं था कि मैं ऐसे स्कूल में पढ़ाती थी जहाँ पर वर्क ना हो, जहाँ पर मैं पढ़ाती थी वहां पर बहुत ज्यादा पेपर वर्क होता था, बहुत ज्यादा ऐसे फिजिकली वर्क भी लोग लेते थे। लेकिन वहां पे मैं वहां पे काम करने के बाद मेरे ऊपर जो कहते हैं ना कि एक, एक भूत सवार था उस समय कि मुझे पढ़ना है, एक जुनून था मुझे, क्योंकि मैंने अपने जीवन को हर तरह से देख चुकी थी मैं, और मुझे ये पता चल गया था कि हाँ भाई अब सच्चाई यही है कि अगर नहीं पढ़ेंगे तो फिर कहीं से कोई वैल्यू नहीं है। क्योंकि देखिए कुछ लोगों की आदत ये होती है ना कि अपनी वैल्यू बनाने के लिए, चार समाज में इज्जत पाने के लिए लोगों के पीछे पीछे चलते हैं। भैया भैया कह के, मैंने देखा ऐसे लोगों को, भैया भैया कह के पीछे लगे रहते हैं, या आप दीदी दीदी कह के किसी के पीछे लगे रहते हैं। उनके जो कुछ हैं अभी मतलब एक स्थान पे हैं, मतलब थोड़े से अच्छे पोस्ट पे हैं, अपने वर्क प्लेस की बात करें या अपने नात रिश्तेदारों की बात करें, तो अगर हमसे थोड़े से वो अच्छे स्थिति में हैं तो हम क्या करते हैं ना कि उनसे दोस्ती करने के लिए कि हमसे वो मुंह सीधा करके बोल लें, तो फिर हम उनके पीछे पीछे लग जाते हैं।
यही सबसे गलत काम है। और मेरे जो कहते हैं ना कि मेरे जो मेरी पर्सनालिटी है इसमें ये कहीं से भी शामिल नहीं, मैं किसी के पीछे नहीं लग सकती। मुझे जो भी करना था अपने दम पे करना था, मुझे ऐसा करना था, ऐसा बनना था कि लोग खुद आए मेरे पास, आगे बढ़ के पूछे, मेरा हालचाल पूछे, हाँ ठीक है, जब भी बोले तो एक रिस्पेक्ट के साथ वो मुझसे बात करे। मुझे किसी के पीछे ऐसा गुलामी वाले भाव से किसी के पीछे नहीं लगना था, ये मेरा स्वभाव है। मुझे अपना आत्मसम्मान और स्वाभिमान थोड़ा सा प्यारा है, मैं अपने आप से बहुत प्रेम करती हूँ। इसलिए मैंने सोचा कि अपने पैर पे खड़े होने का बस एक ही रास्ता है कि भैया पढ़ लो, इससे अच्छा मौका और कुछ भी नहीं है। मैंने बहुत सारे काम करके देखे थे, आप लोग तो जानते हैं कि फिजिकली वजह से डा-, डांस का हुआ, अपने और भी जैसे कलात्मक चीजें, पेंटिंग का हुआ, सिलाई कढ़ाई बिनाई ब्यूटिशियन, सारी चीजें मैंने करके देखी थी। हर काम में मेहनत है भाई, और जितना आराम आपको एक पढ़ के, आप कोने में पढ़ के अपनी नौकरी आप ले सकते हैं। हाँ, थोड़ी सी, थोड़ा सा लेट हो रहा है तो उसकी बात अलग है कि भाई आपको ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, उसमें आपको ध्यान रखने की जरूरत है। लेकिन ये जब एक बार परमानेंट हो जाता है ना तो फिर जीवन भर आपको आराम रहता है। या तो फिर आपके अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि आप कोई और काम जो आपके पास टैलेंट है उसको, उसमें भी आप सफल हो सकते हैं, कोई उसमें बुराई नहीं है, उसमें भी लोग आगे निकल जाते हैं। लेकिन ऐसा ना नहीं है कि उसमें मेहनत नहीं है। लोगों को ये लगता है ना कि अरे वो तो ये काम करके आगे निकल गया, ये काम, भाई हर काम में मेहनत है, तो फिर पढ़ाई में मेहनत क्यों नहीं रहेगी, ये तो आपको सब कुछ देने वाली है। तो मैंने एक डिसाइड कर लिया कि मुझे पढ़ के ही अपना, अ, बनाना है, अपनी इज्जत बनानी है, और यही हुआ था। मैंने किसी से हल्ला नहीं किया था जब मैं तैयारी करी थी। जहाँ पे मैं काम करती थी वहां भी कोई भी नहीं जानता था, बस एक टीचर थी जिनसे मेरी बात होती थी, वही जानती थी कि वो भी तैयारी करती थी, मैं भी तैयारी करती थी, बस वही जानती थी। जब मेरा रिजल्ट आया, बाकी लोग, बाकी लोग हमेशा जैसे आपके अंदर कोई टैलेंट है ना तो लोग दबाने के लिए हमेशा प्रयास करेंगे, आपका पैर खींचने के लिए। जैसे क्या था कि मेरा ये सब सांस्कृतिक कार्यक्रमों में वहाँ के जो फादर थे अक्सर मेरा नाम लगा देते थे, उनको पता था मेरा टैलेंट तो, लेकिन बाकी कुछ टीचर्स को ये नहीं पसंद आता था, तो वो हमेशा आ, मतलब था उनको कि ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, मुझे दबाने का प्रयास। लेकिन मैं वहाँ पर कुछ भी बोलती नहीं थी, क्योंकि मुझे पता था कि मेरी जिंदगी ये स्कूल नहीं है, मेरी जिंदगी यहाँ पे नहीं है, मेरी जिंदगी कहीं और है, मैं यहाँ से कुछ और करना चाहती हूँ। मैं चुपचाप तैयारी करती रहती थी, लोग कुछ बोलते भी थे तो इग्नोर करके जो भी करते थे, चलो ठीक है भैया मुझे यहाँ पर नहीं रहना है, मैंने दिमाग में पहले से था। अब जब दिन में रिजल्ट आया, बहुत सारे लोगों को आश्चर्य हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। बड़े बड़े लोग जो मतलब ये दिखाते थे, अच्छे अच्छे बड़े बड़े क्लासों में पढ़ाते थे, सीनियर क्लासों में पढ़ाते थे, उनका जब नहीं निकला और मेरा निकल गया तो फिर उन लोगों को लगा कि ऐसा कैसे। तो देखिए ये कहीं से भी मैटर नहीं रखता कि आप बड़े क्लास में पढ़ाते हैं, आपके साथ ये सिचुएशन है, कोई भी चीज मैटर नहीं रखती है। अगर आप मेहनत करते हैं तो मैं कहती हूँ ना, कोई भी बैकग्राउंड, जैसे आप किस फैमिली से आते हैं, कैसा आपका स्वभाव है, क्या आप करते हैं, क्या नहीं करते हैं, रात में पढ़ते हैं कि दिन में पढ़ते हैं, क्या करते हैं, कुछ भी मैटर नहीं रखता है, बस आपका रिजल्ट बोलता है। और उस दिन की बात है जिस दिन सबको पता चला कि मेरा रिजल्ट आ गया है, मेरा चयन हो गया है, वही लोग जो मुझे इग्नोर करते थे वो लोग आके मुझे बधाई देने के लिए खुद सामने मेरे आगे बढ़ के आए। तो ये चीज मुझे बस सुकून ये हुआ ना कि मैं किसी के पास आगे बढ़ के नहीं, आज की डेट में भी मुझे कोई इस चीज का ये नहीं है कि हाँ भाई आ, किसी के पीछे पीछे जाके नहीं, ये मेरे उसमें आदत में शुमार नहीं है ये चीज। तो फिर आप लोग भी ये सोचिए कि आपको इसी 24 घंटे में से आपको काम करना है, दिन में करिए चाहे रात में करिए, जैसे भी करिए, हर काम में मेहनत लगती है। अब देखिए अभी मैं यहाँ पे आई हूँ मम्मी घर, आपको जैसा कि बैकग्राउंड से पता चल जाता है, यहाँ पे मैं माइक वगैरह लेके नहीं आई हूँ तो थोड़ा जोर से मैं बोल रही हूँ और फैन वगैरह मैं ऑफ ऑफ कर दी हूँ क्योंकि ये पर्दा पीछे का ना हिलता वगैरह है। तो आप देख सकते हैं कि पसीने से उस कमरे में तो एसी लगा हुआ है तो वहां पे हम लोग बैठे थे, लेकिन जैसे मैं बाहर निकल के आई यहाँ पे बैठे तो देखिए हर काम में मेहनत है, है ना। ऐसा नहीं है कि कोई भी काम, ये वीडियोस बनाना, आप लोगों के लिए tips देना, इसमें भी हर काम में मेहनत है, जान लीजिए। लेकिन बस बात यह है ना कि अच्छा तब लगता है जब आप Success हो जाते हैं। तो बस उस दिन का इंतजार करिए जिस दिन आपको आगे बढ़ के खुद लोग आके बधाई दें और लोग आगे आपके आके खुद आपसे रिलेशन बनाना चाहे, आपसे संबंध सोचे कि हाँ भाई इससे दोस्ती कर लो, ये अच्छी अच्छी बातें करती है या अच्छी बातें करता है, इससे करने पर कुछ सीखने को मिलेगा। और आज के, की दुनिया में जानते हैं क्या है एक सच्चाई कि सब लोग अपना फायदा देखते हैं, आपसे तभी कोई जुड़ेगा जब आप किसी को फायदा देते हैं। तो वही बात है कि आप जब एक संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं तो आपके पास तमाम बातें ऐसी होंगी जो आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं, बता सकते हैं। तो बस यही चीज है, किसी की जिंदगी एक तरह नहीं होती है, लेकिन हाँ ये बात सही है कि आपको अपनी जिंदगी खुद बनानी है। लोग आपको एक तरीका बता सकते हैं, आप उसमें से क्या एक निचोड़ निकलता है ना, फिल्टर करके आप देखिए कि आप क्या आपके लिए सही है वो काम करिए। अभी मेरी एक दीदी है, उनसे बात हुई तो वो भी वीडियोस वगैरह बनाती हैं, तो उनका यही था ना कि इतना ऑब्जेक्शन है कुछ लोगों को ये काम करने से और कुछ आगे बढ़ने से। जानते यही हकीकत है दोस्तों कि कुछ लोगों को डर हो जाता है कि कहीं आगे ना बढ़ जाए, है ना। बहुत सारे लोगों को बिना मतलब के, आपको कोई मतलब नहीं होगा लेकिन अगले को मतलब आपसे होता है, जो कि आप अभी शुरुआत की है किसी चीज की, अभी आप पढ़ाई कर रहे होंगे ना तो बहुत सारे लोगों को बहुत मतलब होगा कि कहीं इसका कुछ अच्छा हो ना जाए, वो किसी ना किसी बहाने से आपको डिस्टर्ब करने आएंगे। वहीं पे आपको अपने धैर्य का परिचय देना, समझदारी का परिचय देना है, कहीं से भी आपको अपने माइंड को इधर उधर नहीं लेके जाना है, किसी भी चीज में नहीं लगाना है। बस आप, मैं बोल रही हूँ ना कि साल, दो साल, छह महीना जो भी आप समय पढ़ाई के लिए देते हैं, जब तक एग्जाम नहीं होता है, आप मेरी बात एकदम गांठ बांध दीजिए। कोई लाख कहे कि यहाँ घूमने चलो, कोई लाख कहे कि ये मूवी आई है, कोई लाख कहे कि आ, उसके वहां चलते हैं, ये पार्टी, आ, ये सीरियल, ये गाना, ये हर चीज भूल जाइए। आपको मैं बताऊं कि जब मैं आ, पढ़ती थी ना तो आ, ये मेरे मोबाइल में ये सारे जो ऐप है ना, ये सोशल मीडिया वाले, जैसे फेसबुक कहिए और बाकी चीज कहिए, इसको मैंने हाइड कर दिया था क्योंकि फेसबुक से मेरा काम नहीं था। वहां पे बस वो अकाउंट था, ठीक है, वहां से मेरा कोई काम नहीं है। वहां पे कुछ मेरे नात रिश्तेदार हैं, वो मेरा प्राइवेट अकाउंट है, तो वहां पे ऐसा कोई नहीं है, तो वहां से मुझे कोई मतलब नहीं था। हाँ, यूट्यूब से मतलब था क्योंकि मैं वहां पे क्लासेस वगैरह, जैसे सर के कभी लाइव क्लासेस आती थी या कुछ ऐसा है तो भाई यूट्यूब यूजफुल चीजें हैं, लेकिन बस काम की चीजें गलती से भी मेरे पे तो आता ही नहीं था। वही चीज है ना कि जो आप सर्च करते हैं तो ही दिखाता है, जो आप अगर गाना देखेंगे तो गाना दिखाएगा, जो आप देखते वही। तो मैं बस Education की चीजें पढ़ती थी, मेरे पे वही दिखाता था। तो वो भी कब खोलना था, जब जरूरत हो तब। व्हाट्सअप जरूरी था क्योंकि मैं पढ़ाती थी, तो उस समय कोरोना वोरोना का भी टाइम था, तो हम लोग का एक ग्रुप बना था ऑनलाइन। अरे बहुत दिक्कत थी उस टाइम जब मैं तैयारी करती थी।
ऑनलाइन क्लास भी हम लोग यूट्यूब पे जाके लेते थे। तो व्हाट्सअप बस काम के लिए, जो चीज़ें काम की थी वही मेरे थी सामने। और जब इतना मुझ पर कंट्रोल, मेरे मतलब माइंड पे कंट्रोल मैंने कर रखा था अपने कि जब मुझे ज़रूरत लगेगी तभी मैं खोलूँगी, अन्यथा अपने टाइम पास के लिए तो कहिए कि गलती से अगर मान लीजिए आप पढ़ के बहुत थक गए हैं, रेस्ट लेना है, तो गलती से भी आप गाने वाले वीडियो पर मत जाइएगा, कुछ भी मत करिएगा, किसी की motivation वाले वीडियो देख लीजिएगा, अपनी पढ़ाई को ही रिवीजन करिए। गलती से अगर एक बार जाएंगे तो माइंड को भटकते देर नहीं लगेगा, जान लीजिए, फिर उसको रास्ते पर लाने के लिए बहुत समय लगेगा। तो यही सारी चीजें हैं भाई, मेहनत तो करनी पड़ेगी, उसी का जो परिणाम मिलता है ना वो आपको बहुत सुखदाई होगा आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई बात होगी तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा।